भारत में लगभग तीस से चालीस प्रतिशत लोगों को डायबिटीज़ है और भारत में डायबिटीज़ होने का जो मुख्य कारण बताया जा रहा है और जो अभी साइंटिफिक स्टडीज सामने आ रही है उसका मुख्य कारण है जो डाइट है उसमें जो खाना खाते हैं उसमें ग्लाइसेमिक इंडेक्स जिन फूड्स का ज़्यादा है और ग्लाइसेमिक लोड ज़्यादा है वैसे फूड्स हम खाते हैं। जिस फूड में कार्बोहाइड्रेट का परसेंटेज ज़्यादा है उसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स ज़्यादा रहता है। तो जैसे गेहूँ है, चावल है, इसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स लगभग पचहत्तर से अस्सी है और ज़्यादातर भारतीयों के खान पान में अगर हम देखेंगे तो गेहूं की roti रहती है, चावल रहता है। तो ये जो गेहूं की roti है इसमें कार्बोहाइड्रेट अस्सी प्रतिशत है और शाम सवेरे हम क्या खाते हैं, गेहूं की roti खाते हैं। तो अगर हम गेहूं की roti की बात करेंगे पर्टिकुलरली तो इसमें देखिए इसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स पचहत्तर से अस्सी प्रतिशत, इसमें कार्बोहाइड्रेट अस्सी प्रतिशत रहते हैं और इसका जो ग्लाइसेमिक लोड है, मतलब खाने के बाद जो शुगर बढ़ती है ब्लड की, इसका ग्लाइसेमिक लोड अराउंड बारह से तेरह है। और जो अच्छा फूड रहता है, लो ग्लाइसेमिक लोड फूड है, वो होना चाहिए दस से नीचे, मतलब जिनका दस से नीचे है वो खाने के लिए अच्छा रहता है। तो इसका कार्बोहाइड्रेट परसेंटेज भी ज़्यादा है और ग्लाइसेमिक लोड भी ज़्यादा है। तो अगर हम बात करेंगे तो गेहूं की roti सेहत के लिए उतनी अच्छी नहीं है। तो अभी इसके बाद लोगों ने जो मिलेट की roti है, ज्वार और बाजरे की roti, इसको बहुत प्रमोट किया कि गेहूं और चावल अच्छा नहीं है तो इसकी जगह आप मिलेट्स खाइए, ठीक है, ज्वार खाइए, बाजरा खाइए, रगी, तो काफ़ी सारी मिलेट्स है तो इसका सेवन कीजिए, वो सेहत के लिए अच्छे हैं। अगर हम मिलेट्स की बात करेंगे तो इसमें काफ़ी मात्रा में फाइबर रहता है, तो इसकी वजह से इसका जो डाइजेशन है वो स्लो होता है। इसका जो ग्लाइसेमिक इंडेक्स है मिलेट का ये अराउंड पैंसठ के लगभग है, मतलब गेहूँ चावल से हम कंपेयर करेंगे तो इसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स कम है, ठीक है। उनका है गेहूँ चावल का है पचहत्तर से अस्सी और इसका है अराउंड सिक्सटी फाइव परसेंट, पैंसठ प्रतिशत मिलेट्स का। लेकिन दोस्तों अगर हम कार्बोहाइड्रेट्स की बात करेंगे तो मिलेट्स में भी लगभग सत्तर प्रतिशत कार्बोहाइड्रेट्स रहते हैं, ठीक है, इसमें भी कार्बोहाइड्रेट ज़्यादा है। और जैसे ऑलरेडी हमने कहा कि कार्बोहाइड्रेट का कंजप्शन ज़्यादा रहेगा हमारे डाइट में तो इंसुलिन रेजिस्टेंस होगा, इंसुलिन रेजिस्टेंस होने से मोटापा होगा, डायबिटीज़ होगा, हाई कोलेस्ट्रॉल, हाई बी पी की भी समस्या इससे उत्पन्न हो सकती है। तो मिलेट की roti भी अगर कंपेयर करेंगे हम गेहूं की चावल की roti से तो उससे बेहतर है, लेकिन अगर हम सिर्फ मिलेट की roti का सेवन करेंगे तो वो भी सेहत के लिए अच्छी नहीं है, क्योंकि उसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स ज़्यादा है, उसमें भी कार्बोहाइड्रेट ज़्यादा है। हाँ, एक बात उसमें अच्छी है कि फाइबर कंटेंट ज़्यादा है। अभी हम बात करेंगे कि इन मिलेट की roti से भी और कोई बेहतर हम ऑप्शन हमारे पास है क्या। तो इसके लिए हमने काफ़ी सारे एक्सपेरिमेंट्स किए और ये एक्सपेरिमेंट्स करने के बाद हमने एक ऐसी roti बनाई है कि उसका ग्लाइसेमिक लोड भी कम हो, उसमें अच्छी मात्रा में प्रोटीन्स रहे, उसमें कार्बोहाइड्रेट्स भी रहेंगे और फाइबर भी अच्छी मात्रा में रहेगा। तो ये roti जो हमने बनाई है वो है कि उसमें हमने लिया है पच्चीस प्रतिशत मिलेट्स, ओके, और जो पचहत्तर प्रतिशत है उसको हमने लिया है दालों को लिया है। तो जैसे अभी समझ लीजिए आप, आप एक किलो जो है ज्वार लेते हैं तो आपको एक किलो क्या लेना है, मूंग की दाल लेनी है, एक किलो आपको उड़द की दाल लेनी है, और जो एक किलो है वो आप चौली की दाल ले सकते हैं, मसूर ले सकते हैं, अरहर की ले सकते हैं, चना दाल ले सकते हैं।
तो हमने जो दालें इस्तेमाल की, मेनली जो डाइजेशन के लिए आसान हो वो दाल इस्तेमाल की, जैसे एक किलो मूंग की दाल, एक किलो उड़द की दाल और एक किलो मसूर की दाल या जो रहता है अपना चौली की दाल, और एक किलो ज्वार, और इसको पीस के लाइए और इससे जो roti बनेगी आपकी dal millet Roti, ये सेहत के लिए काफ़ी अच्छी है, क्योंकि इसमें जो है बैलेंस मात्रा में कार्बोहाइड्रेट्स रहेंगे, प्रोटीन्स रहेंगे, इसके साथ साथ फाइबर्स रहेगा, जो माइक्रोन्यूट्रिएंट्स है वो भी इसको आपको अच्छे से मिलेंगे। तो दोस्तों इस roti की अगर बात करेंगे तो इसमें मिलेट का ग्लाइसेमिक इंडेक्स जैसे हमने ऑलरेडी बताया कि पैंसठ है, और जो दालें हैं इसका एवरेज ग्लाइसेमिक इंडेक्स से तीस से चालीस के बीच रहता है, ठीक है। लेकिन दालों का जो ग्लाइसेमिक लोड है काफ़ी कम रहता है, ये अराउंड चार से पाँच रहता है। तो ये dal millet Roti का जो ग्लाइसेमिक लोड है ये अराउंड पाँच से छः रहेगा। तो ये लो ग्लाइसेमिक लोड roti रहेगी और ये अगर खाएंगे तो इसका फ़ायदा क्या होगा, इसका डाइजेशन धीरे धीरे होगा, तो हमारी ब्लड की शुगर लेवल से स्टेबल रहेगी, एकदम बढ़ेगी नहीं। तो दोस्तों हम ये चैनल के माध्यम से रिकमेंड करना चाहते हैं कि dal millet Roti सेहत के लिए काफ़ी अच्छी है। जो डायबिटीज़ के मरीज़ है, ठीक है, जिन लोगों को हाई बी पी है, हाई कोलेस्ट्रॉल है, उन लोगों के लिए अच्छी है। जिन लोगों को मोटापा है, वेट ज़्यादा है, उन लोगों का वजन भी नियंत्रण में रहेगा। और इसके अलावा जो लोग अभी सेहतमंद है, मतलब जिनको अभी बीमारी नहीं है लेकिन उनको जैसे पेट निकला हुआ है, पेट की चर्बी है, तो उन लोगों ने भी इस roti का सेवन किया तो उनको एडिक्वेट मात्रा में इससे प्रोटीन मिलेंगे। और जहाँ तक हो सके गेहूँ और चावल का सेवन कम कीजिए, आपको लॉन्ग टर्म में फ़ायदा होगा। इसके अलावा आपके मन में कोई सवाल है या आपका कोई सुझाव है तो उसे आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। धन्यवाद।